नमस्कार आप देख रहे हैं रफ्तार और मैं हूँ आपके साथ निकिता पांडे आज कर ट्वीटर पर एक नया ट्रेंड देखने को मिल रहा है जिसमें दो अल्फाबेट्स के बीच के लेटर को पैचानना है इस ट्रेंड के वाइरल होने के बाद इन पर कई मिम्स भी देखने को मिल रहा है लोग एक दूसरे को टैग कर इस ट्रेंड को एंजॉय कर रहा है जनकारी के मताबिक यह ट्रेंड पुराना बताया जा रहा है इसकी शुरुआत 4chan पर हुई थी 4chan एक image-based website है जिस पर आप image share कर सकते हैं और साथ ही comment भी कर सकते हैं इस मिम्स को साल 2021 में ही share किया गया था और एक बार फिर से यह trend में आ गया है इस trend के वाइरल होने के बाद लोग इसे अलग-अलग चीजों से connect कर रहे है और तो और इस trend की मदद से लोगों ने next PM तक का पतल लगा लिया है बता दे कि आम जनता से लेकर politics तक के लोग इस trend में interest ले रहे हैं trend को लेकर असम के मुख्यमंत्री हिमत विश्व सर्मा का भी tweet देखने को मिला उन्होंने अपने Twitter handle पर PM Modi को कौन vote करेगा पूछा है वो आगे कहते हैं कि keyboard में Q और R के बीच देखो alphabet Q और R के बीच भी आता है यानि हम उसके बाद ये trend क्रिकेट जगत में भी viral हो रहा है बता दे कि trend के जरिए विराट कोली की team RCB Trollers के निशाने पर आ गई है हमारी तरफ से V और R के भी जरूर देखें ऐसे और भी वीडियो को देखने के लिए अभी फॉलो करें हमारे चैनल रफतार को